आज लाई हूँ आपके लिए करेले की बहुत ही मज़ेदार और यूनिक सी रेसिपी। करेला नहीं बनाते हैं या कड़वा लगता है इसलिए करेला खाना पसंद नहीं है, ये रेसिपी देखने के बाद ये सारे झंझट ख़त्म, बहुत टेस्टी लगेगा।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कामिनी और Kamini ki kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए भाई, बिना देरी किए हुए करते हैं फटाफट।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने लिए हैं 250 ग्राम करेला। करेला आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। करेले एकदम हरे भरे लेंगे तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और करेले का साइज़ छोटा लेंगे वो और भी ज़्यादा बढ़िया लगता है। बड़े करेले लेंगे तो वो फार्मी करेला होता है, लेकिन छोटा करेला लेंगे ना तो देसी रहता है, उसमें अलग सी मिठास थोड़ी सी रहती है, जो कि आप बड़े करेले मत लेना, छोटे-छोटे वाले करेले लेना, फिर उसकी सब्जी बनाना अलग ही टेस्ट आएगा और फ़ायदेमंद भी ये देसी करेले बहुत होते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सरसों का तेल गरम करना, तेल सरसों का लेना और बहुत टेस्टी रेसिपी तैयार होगी। सीधे करेले को धो करके पहले अच्छे से सुखा लेना, इसके बाद एक एक करके मैं इस तरीके से करेले तेल में डाल रही हूँ और साथ में मैंने दो प्याज डाले हैं, छोटे साइज़ के प्याज हैं, इन्हें भी हम इसी में फ्राई कर लेंगे। और लीजिए हमने सारे करेले इस तरीके से इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसे अलट पलट करते हुए बढ़िया से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हम करेलों को फ्राई क्यों कर रहे हैं, आप सोच रहे होंगे साबुत करेले फ्राई कौन करता है, लेकिन फ्रेंड्स अगर कड़ुए बिल्कुल करेले खाना नहीं चाहते हैं तो इस तरीके से फ्राई करने पड़ेंगे। और कुछ लोग क्या करते हैं, नमक लगा के रख देते हैं, उससे क्या होता है फ्रेंड्स, जो भी करेले के हमें फ़ायदे होते हैं ना, वो सारा कुछ हमें फिर इतना ज़्यादा नमक लगा देते हैं, वो सब धोना पड़ता है, तो सारा जो इसका मतलब करेले के जो हमें तत्व मिलने चाहिए वो तो हम पानी में बहा देते हैं। तो ये काम नहीं करना है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, करेलों को तेल में फ्राई कर लेना। फ्राई करने से करेले बिल्कुल कड़वे नहीं लगेंगे, गारंटी से कहती हूँ। और आप सोच रहे होंगे कि इस तरीके से बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा, अभी मैं वो भी आपको जो है बताऊंगी कि बिल्कुल ऑयली नहीं होगा। तो पहले मैंने प्याज को निकाल ली, क्योंकि प्याज सॉफ्ट होती है ना, तो प्याज को पहले निकाल लें, थोड़ी देर बाद करेले निकाल लें। करेले इस तरीके से हल्के हल्के गोल्डन एंड ब्राउन हो जाने चाहिए, इससे बिल्कुल कड़वे नहीं लगते हैं, गारंटी से बोलती हूँ। आप माने या ना माने, बनाएंगे तो खुद मानेंगे। जब करेले थोड़े ठंडे हो जाएं कि आप इन्हें छू सके, तब क्या करना है, आगे पीछे के पार्ट को कट कर देना है और हटा देना है। और इस तरीके से आप देख रहे हैं जैसे मैं करेले कट कर रही हूँ, इस तरीके से हमें कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, आप ये सोच रहे होंगे कि ऑयली हो गए हैं फ्राई करने से, बिल्कुल ऑयली नहीं हो रहे हैं। आप देखिए अंदर एकदम फीका सा यानी प्लेन जो है करेला निकल रहा है। अगर हम काट करके फ्राई करते ना करेले तो ये अंदर तक ऑयली हो जाते हैं, यानी तेल इनके अंदर तक भर जाता है। ऐसे जब हमने ऊपर से जो है इन्हें फ्राई किया है ना तो ये बिल्कुल अंदर से देखिए एकदम वाइट निकल रहे हैं, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है। तो देख सकते हैं कितने ज़्यादा वाइट ये निकल रहे हैं, क्योंकि करेलों के अंदर तेल गया ही नहीं है, सिर्फ ऊपर से ही फ्राई हुए हैं। देखिए अंदर से एकदम वाइट है ना। और इसी तरीके से हमने इन्हें कट कर लिया है। और ये जो प्याज है ना, इसकी जो है पेटल्स को हमें खोल लेना है। फ्राई करके जो प्याज हमने ये ली है ना, इससे एकदम मिठास आ जाती है खाने में, karela ki sabji और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहें तो ये वाला प्रोसेस स्किप कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स जो है इस तरीके से फ्राई करेंगे ना तो खाने में बहुत अच्छी लगेगी, एकदम अलग सी मिठास आएगी। और करेलों को हमने फ्राई किया है तो ये बिल्कुल भी कड़वे नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, ये तरीका आपको अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि नमक लगा के रखने वाला तरीका मुझे अच्छा नहीं लगता है। नमक लगा के रखते हैं, कड़वापन तो दूर हो जाता है, लेकिन फिर हमें उसे धोना पड़ता है। और जो करेलों में पानी होता है ना, जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, वो हम धो करके बहा देते हैं, तो वो काम मत करना। तो इस तरीके से फ्राई करना। अब यहाँ पे सारी चीज़ों को हमने फ्राई करके जो है कट कर लिया है। अब यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का प्याज ले रही हूँ, क्योंकि करेले कम है ना, ढाई सौ ग्राम है, तो दो प्याज छोटी मैंने यूज़ की है फ्राई करके, और एक मैं बड़ी ले रही हूँ, तो दो प्याज टोटल यहाँ पे हो गई, क्योंकि छोटी-छोटी वाली है वो बड़ी के साइज़ की जो है एक ही होगी। और यहाँ पे मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं, इसे मैं इस तरीके से लंबा लंबा देखिए किस तरीके से फाड़ रही हूँ। इस तरीके से खाने में बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि जो लहसुन का फ्लेवर है ना बहुत अमेजिंग लगता है, और अच्छे से इन्हें भूनेंगे तो और भी ज़्यादा बढ़िया ये खाने में लगेगा। आप चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं, या फिर जो है छोटा-छोटा लहसुन कट कर सकते हैं। जैसे हम इस तरीके से कट करते हैं वैसे भी कट कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पे ये नहीं है कि मैं इस तरीके से, मुझे अच्छा लगता है इसीलिए मैं इस तरीके से कट कर रही हूँ, क्योंकि करेले की जो सब्जी होती है ना सूखी बनती है, इसमें जब हम खाते हैं ना तो प्याज की मिठास, लहसुन का फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए अब यहाँ पे तेल को बहुत कम कर देना, लगभग दो तीन टेबल स्पून रखना, बिल्कुल ऑयली नहीं बनेंगे, आप आगे देखते रहना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डाला है जीरा, थोड़ी सी मेथी, अजवाइन, और यहाँ पे आधा चम्मच के करीब सौंफ। तो यहाँ पे कुछ खड़े मसाले जो हम करेला भर के बनाते हैं ना तो यहाँ पे डालते हैं, लेकिन हम भर के नहीं बना रहे हैं तो कुछ भी हमने पीसा नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल हमें तेल में ही इन्हें अच्छे से पका लेना। थोड़ी सी मैंने राई भी डाली है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो राई को स्किप कर देना। चलिए अब यहाँ पे जब अच्छे से ये क्रैकल हो जाए यानी भुन जाए, तब यहाँ पे हमें लहसुन और प्याज को ऐड करना है और इसे भी हमें अच्छे से गोल्डन एंड ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाएंगे तब ये हम करेले इसमें ऐड करेंगे। देखिए करेले एकदम वाइट अंदर से दिख रहे हैं ना, बिल्कुल ऑयली नहीं है। तो कुछ लोग कमेंट्स करके बोलते हैं ना कि आपको जब फ्राई करना था तो आप काट करके फ्राई कर लेते, या फिर जो है तेल में फ्राई करने से बहुत ऑयली हो जाता है। कुछ भी ऑयली नहीं होगा, अभी आप देखिएगा। तो चलिए सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद सबसे पहले नमक डालेंगे, साथ में थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इससे देखने में कलर अच्छा आ जाता है। कुछ लोग हल्दी स्किप करते हैं, ना डालते हो तो स्किप कर देना। साथ में एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और बहुत थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती, सिर्फ कलर के लिए मैं डाल रही हूँ। और थोड़ा सा तीखापन आएगा ना, एकदम प्लेन से करेले बनेंगे तो वो भी अच्छे नहीं लगते हैं। लेकिन फ्रेंड्स कहीं कहीं पे बिल्कुल मिर्च नहीं डाली जाती है, या फिर कमेंट्स आने लगते हैं करेले वैसे ही कड़वे होते हैं, मिर्च कौन डालता है। आपको पसंद है तो डालना, और डालेंगे तो बहुत अच्छे बनेंगे। कवर कर दिया है, कवर करके हम इसे जो है चेक करेंगे बीच में इस तरीके से चला करके। और ये देखिए फ्रेंड्स, जब हमने पहले इन्हें फ्राई किया था तो थोड़े ये कुक हो गए थे, यानी थोड़े सॉफ्ट पड़ गए थे। और इस तरीके से बीच बीच में हम इसे एक दो बार चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेटल्स और करेले दोनों ही साथ में ही ऐड किए हैं। दोबारा से कवर करेंगे और पाँच मिनट के लिए और छोड़ेंगे। तो टोटल यहाँ पे इन्हें पकते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। और करेले आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे हमारे पक गए हैं, एकदम जो है करारे करारे से हो गए हैं और बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, आप देख सकते हैं। तो पहले जो है फ्राई करके बनाने से जो मैंने आपको बताया बहुत ही बेनिफिशियल रहता है, बिल्कुल भी पानी वेस्ट नहीं होता करेलों का। और इस तरीके से जब तेल में पकता है ना तो पानी सूख जाता है करेलों का, लेकिन बहता नहीं है, पानी में हम बहाते नहीं हैं। ये ज़रूरी टिप होती है। तो तरीका अगर अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। लास्ट में यहाँ पे एक चम्मच भर के मैंने आमचूर पाउडर डाला है, इससे इनमें खटास आएगी, थोड़ा बहुत जो कड़वापन होगा वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आमचूर पाउडर डालने के बाद सिर्फ एक या दो मिनट और कवर करके पका लिया है, ताकि जो आमचूर है ना ये अच्छे से करेले के अंदर तक समा जाए। और लीजिए भाई हमारे टेस्टी करेला बन करके तैयार है। देखिए बिल्कुल ऑयली नहीं है इतना तेल तो हम नॉर्मल आलू की सब्ज़ी भी भुजिया बनाते हैं तो डालते ही हैं। तो पहले बस तेल में फ्राई करना है, इसके बाद बहुत थोड़े से तेल में हमें इसे छौंक लगाना है। तो बस ये लीजिए, हमारी बहुत ही सुपर टेस्टी सी सब्ज़ी बनके तैयार है। इतनी ज़्यादा टेस्टी लगेगी ना फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ बिल्कुल कड़वे नहीं लगेंगे। और ये मैं आपको जो है दोबारा ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इससे पहले मैंने ये रेसिपी शेयर की है, लेकिन सबको इतनी ज़्यादा पसंद आई थी, इतना ये वीडियो वायरल हुआ था कि मैं जब भी इस तरीके से बनाती हूँ ना, आज मैं बना ही रही थी तो मैंने कहा जब करेले बना ही रही हूँ तो आप सभी के साथ भी शेयर कर लेती हूँ। तो जैसे मेरे उस वीडियो को आप सभी ने बहुत प्यार दिया है, वैसे ही इस वीडियो को भी ज़रूर से देना, क्योंकि देखने में जितनी सिंपल है ना वह उतनी ही टेस्टी। आप एक पीस ऐसे करेले का उठाएं और खा करके देखिएगा, बिल्कुल करेले कड़वे नहीं लगेंगे। और दाल अगर साथ में अरहर की मिल जाए, रोटी मिल जाए तो गारंटी से कहती हूँ फुल कॉम्बिनेशन है। और अरहर की दाल के साथ में करेले बहुत बहुत अच्छे लगते हैं। तो देखिए बहुत ज़्यादा ऑयल भी मैंने नहीं डाला है और बहुत कम तेल में इतने टेस्टी करेले बने हैं कि जब आप बनाएंगे तो खुश हो जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय।